नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF news, मैं आपके साथ शबनम। यूपी में उपचुनाव होने वाले हैं, नौ सीटों पर उपचुनाव की घोषणा हो गई है और एक सीट जो अयोध्या की मिल्कीपुर सीट थी उस पर अभी चुनाव नहीं हो रहा है। ऐसे में उपचुनाव की घोषणा होते ही Akhilesh yadav और rahulgandhi के बीच सीट बंटवारे को लेकर पेच फंस गया है। खबर आ रही है कि अंदर ही अंदर दोनों पार्टियों में विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल Akhilesh yadav चाहते हैं कि वो उपचुनाव की नौ सीटों में ज्यादा से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ें और rahulgandhi चाहते हैं कि गठबंधन के तहत उन्हें ज्यादा सीटें दी जाएं, लेकिन Akhilesh yadav ने rahulgandhi को एक झटके में किनारे कर दिया और 7 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, जबकि दो सीट कांग्रेस के लिए छोड़ी गई हैं। ऐसी खबर सामने आ रही है, लेकिन अब कांग्रेस ने इन दो सीटों को लेकर विवाद खड़ा कर दिया है। rahulgandhi दो सीटों पर राजी होने को तैयार नहीं है और इसी बीच अब खबर यह भी आ रही है कि कांग्रेस ने उपचुनाव से किनारा करने की घोषणा कर डाली है। जल्द ही यह औपचारिक ऐलान कर लिया जाएगा। हालांकि अभी तक कांग्रेस की तरफ से यह बात खुलकर सामने नहीं कही गई है कि वो दो सीटों पर चुनाव लड़ेगी या नहीं, लेकिन खबर यही आ रही है कि कांग्रेस उपचुनाव नहीं लड़ सकती है और सपा को ही समर्थन कर सकती है, क्योंकि कांग्रेस जो है ज्यादा सीटें सपा से मांग रही थी, दबाव बढ़ा रही थी। तो सूत्रों के हवाले से दावा किया जा रहा है कि अधिक सीटें नहीं मिली तो कांग्रेस यूपी उपचुनाव से किनारा भी कर सकती है। हालांकि अभी तक कांग्रेस नेताओं ने इस पर चुप्पी साध रखी है। प्रदेश अध्यक्ष अजय राय का जरूर यह कहना है कि सीटों के बारे में राष्ट्रीय नेतृत्व तय कर रहा है, हम लोग यूपी में संगठन की मजबूती के लिए काम कर रहे हैं। तो सीटों के बंटवारे को लेकर फंसे इस पेच के बीच कांग्रेस यूपी में दो से ज्यादा सीटों के लिए अड़ी हुई है। अभी तक सपा की तरफ से उसके लिए केवल दो ही सीटें छोड़े जाने की बात, बात कही गई है और यह साफ तब हो गया जब सपा ने 7 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। यूपी में 9 विधानसभा सीटों पर नामांकन की प्रक्रिया शुरू होने के बाद इंडिया गठबंधन के इन दोनों प्रमुख दलों के बीच सीटों के बंटवारों को लेकर विवाद हल नहीं हो पाया है। नामांकन की अंतिम तारीख 25 अक्टूबर नजदीक आने के साथ ही कांग्रेस में टिकटों के दावेदारों की बेचैनी बढ़ती जा रही है। अभी तक के संकेतों के मुताबिक कांग्रेस को गाजियाबाद के अलावा खैर की सीट मिलने वाली है। समाजवादी पार्टी ने इन दोनों सीटों से अपने प्रत्याशी घोषित नहीं किए हैं। इसके अलावा सपा ने कुंदरकी सीट पर भी अपना प्रत्याशी नहीं उतारा है। गाजियाबाद और खैर सीट गाजियाबाद और खैर सीट से कांग्रेस के टिकट के दावेदार भी खासे परेशान हैं। पार्टी ने उन्हें अभी तक कोई स्पष्ट संकेत नहीं दिए हैं। कांग्रेस सूत्रों का कहना है कि पार्टी केवल दो ही सीटों पर उपचुनाव लड़ने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में सपा पर हा, हर हाल में दो सीटें से ज्यादा छोड़ने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि उपचुनाव के बीच दोनों के बीच गठबंधन क्या मोड़ लेता है, क्योंकि अगर कांग्रेस राहुल गांधी ये सीटें लेने के लिए, दो सीटें लेने के लिए राजी नहीं है, तो ऐसे में गठबंधन ऐन वक्त पर टूट सकता है। और योगी आदित्यनाथ ने भी मोर्चा संभाला हुआ है उपचुनाव को लेकर, पूरी तरीके से तैयारी में जुट गए हैं। वो इस बार कोई भी कमी और कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहते Akhilesh yadav को हराने में या कांग्रेस को हराने में, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई अब cm yogi आदित्यनाथ विधानसभा के उपचुनाव में करेंगे और वो उन सीटों पर दावेदारी और मजबूती दिखाएंगे जहां पर Akhilesh yadav बहुत ज्यादा बढ़ चढ़कर बोल रहे थे। तो ऐसे में उपचुनाव से पहले एक तरफ गठबंधन में राड़ होती दिखाई दे रही है, Akhilesh yadav और कांग्रेस में राहुल गांधी में विवाद बढ़ता जा रहा है, तो दूसरी तरफ यह विवाद बता रहा है कि bjp मजबूत हो गई है। चुनाव से पहले जो योगी आदित्यनाथ का दाव था वो सही साबित होता और सफल साबित होता दिखाई दे रहा है। Akhilesh yadav की टेंशन बढ़ गई है। अब देखना यह होगा कि यह विवाद किस मोड़ पर जाता है। क्या उपचुनाव में ही सपा और Akhilesh yadav का गठबंधन टूट जाएगा? क्या सीटों पर सहमति बन पाएगी? क्योंकि अभी Akhilesh yadav ने 7 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं, सिर्फ 2 सीटें छोड़ी हैं। तो अब कांग्रेस ये 2 सीटें लेती है या फिर उपचुनाव से ही किनारा कर लेती है, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल जिस तरीके से अब वे विवाद खड़ा हुआ है उस पर आपका क्या है कहना, अपनी राय में जरूर बताएं कमेंट कर। और तमाम खबरों की अपडेट के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।